हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to Pikkam Desi food. आज मैं आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ और आज हम सब बनाने वाले हैं एकदम हेल्दी, एकदम tasty homemade Domino style pizza. आप सोचो मैं इसे हेल्दी क्यों बोल रही हूँ, ये तो फास्ट फ़ूड है। बिकॉज़ हम इसे बनाएँगे गेहूँ के आटे से और इसे हम ओवन में नहीं बनाएँगे, हम इसे बनाएँगे पैन में। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, 10 से 15 मिनट में ये बन जाता है। और हम इस वीडियो में pizza base भी बनाना सीखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। और हम सबसे पहले अब pizza base बना लेते हैं। pizza base बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लें, बड़ी वाली छलनी लें और एक कप गेहूं का आटा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, आधे चम्मच बेकिंग पाउडर, ये सारी चीज़ें डालकर इसे अच्छे से छान लेंगे। अगर आप सभी चाहें तो इसे मैदा सूजी से भी बना सकते हो। एक चम्मच चीनी डालेंगे जो फर्मेंट में सहायता करती है। यह एक कप दही लेंगे जिसे हम आटे को गूँथेंगे। दही को आटे में थोड़ा थोड़ा डालकर गूँथेंगे। अभी लॉकडाउन चल रहा है और इसी दौरान सभी को मन करता है कि हम pizza खाएं, बर्गर खाएं, मुझे भी करता है। इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखो, जो आप बाहर pizza रेस्टोरेंट में जाके खाते हो या फिर बाहर से ऑर्डर ऑनलाइन करते हो तो वैसा ही pizza लगेगा सेम टू सेम। आप एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालकर डो को मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। आटे को पाँच मिनट कंटिन्यूसली मसल मसल कर चिकना कर लें। ये स्टेप करना बहुत ही ज़रूरी है, इससे हमारा जो आटा है वो स्ट्रेचेबल हो जाएगा। अब हम इस डो को आधे घंटे के लिए ढक कर रेस्ट पे रख देंगे। हमने जो एक कप दही लिया था उसमें से वन फोर्थ कप बच गया था। आधा घंटा हो गया है, अब pizza base बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। चकला लेंगे, उसके ऊपर डो को थोड़ा सा रोल करेंगे, फिर इसको दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। इतने डो से हम दो pizza base बना लेंगे। अब हम पहला pizza base बनाना शुरू कर देते हैं। पहले हम इसको रोल करेंगे और चकले पे थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इसको बेलना शुरू करेंगे। इसको हमें पतला नहीं करना है, इसे थोड़ा थिक ही रखना है। हमारा pizza base बिल के रेडी हो गया है और हमने इसे पतला नहीं किया है, थोड़ा थिक ही रखा है। अब हम एक फॉक लेंगे और उसकी हेल्प से इसमें होल्स कर देंगे। होल इसलिए करने हैं ताकि ये फूले नहीं और हमें pizza base को फुलाना नहीं है। गैस पे फ्राई पैन रखेंगे, pizza base लेंगे और उसे हम इसके ऊपर सेकना शुरू करेंगे। हमें एक साइड से ही सेकना है, दोनों साइड से नहीं सेकना है। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, एक साइड से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक ही पकाना है। और ये देखिए हमारा pizza base एक साइड से कुक होके रेडी हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और अब हम चलते हैं सब्जियों की तरफ। हमें क्या-क्या सब्जियां लेनी हैं। मैंने यहाँ पे ली है एक कटी हुई शिमला मिर्च, एक कटी हुई प्याज, एक कटी हुए टमाटर। मैंने शिमला मिर्च को स्ट्रिप्स में भी कट किया है, आप चाहें तो कट करें, नहीं तो ना भी करें। pizza बनाने के लिए हमने जो pizza base रेडी किया था उसे ले लेते हैं। जिस साइड से हमने pizza base की सिकाई की है उस साइड ही सॉस लगाना है, दूसरी साइड नहीं लगाना है। अब pizza base पे सॉस लगाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम pizza सॉस लेंगे। मैंने एक चम्मच pizza सॉस लिया है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। pizza सॉस को pizza base पे अच्छे से फैला लेंगे। अब हम दूसरी सॉस लेंगे। मैंने एक चम्मच टमाटो सॉस लिया है। आपके घर में जो भी सॉस या केचप हो वो ले लें। अगर आपके घर में नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप सॉस कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इस पर चीज़ क्रश करेंगे। हमने अमूल चीज़ ली है, आपको जितनी चीज़ पसंद हो आप उतनी चीज़ डाल लें। हमने चीज़ को क्रश कर लिया है। अब हम इस पर वेजिटेबल्स रखेंगे। आपको जो जो वेजिटेबल्स पसंद हो वो pizza पे डाल लें। मैंने शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज लिए हैं। आपके पास अगर स्वीट कॉर्न अवेलेबल हो तो आप वो भी डाल लें। मेरे पास अवेलेबल नहीं थे इसलिए मैंने यूज़ नहीं की। वेजिटेबल डालने के बाद अब हम इसके ऊपर फिर से चीज़ को क्रश करेंगे। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद होती है इसलिए मैंने चीज़ ज़्यादा डाली है। चीज़ आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इस पर चिली फ्लेक्स एंड ऑर्गेनो डालेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस पे पैन रखेंगे। गैस को हमें लो ही रखना है। अब हमने जो pizza base रेडी किया था उसे इसमें रख देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम इसे 15 मिनट तक पकाएंगे। हमें ढक के ही पकाना है। पैन या कढ़ाई भारी तले का लें। 10 मिनट के बाद एक बार हम चेक कर लेते हैं और इसे 2-3 मिनट तक दोबारा पकने देंगे। अब हम हमारे pizza को देख लेते हैं। और ये देखिए हमारा pizza कुक होके रेडी हो गया है। और ये देखिए इसकी चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गई और ये नीचे बिल्कुल लगा भी नहीं। तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखो हमारा pizza कितना Tasty और यम्मी बना है और ये जैसा दिख रहा है उससे दुगना तो ये खाने में Tasty है। ये बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल, स्ट्रेचेबल भी बना है। चलो अब मैं आपको इसका एक पीस कट करके दिखाती हूँ। चलो कट करते हैं।
और ये देखो ये कितना बढ़िया बना है, इसकी चीज़ भी कितने अच्छे से मेल्ट हुई है, बहुत ही बढ़िया। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी के पास पहुंचेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो और जितने भी आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स हैं उनको जिनको pizza फास्ट फ़ूड पसंद है उनके साथ शेयर कर दो। And bye.